सैनिटाइजर अभी बहुत ज्यादा महेंगे बिक रहे हैं, सैनिटाइजर बनाने का भी सिंपल तरीका है, आपका जो आफ्टर शेव होता है, या डॉक्टर स्पिरिट होती है, जो स्पिरिट होती है, उसको आप आदे भाग में नॉर्मल पानी से मिलाएं, बिसलेरी के पान जिसको हम बोलते हैं, उसको मास को आप गरम पानी में धोईए, सैबलोन डालके, मैं एक्स्ट्र आपको वो बता रहा हूँ, धूब में सुखाईए और प्रेस करके पहन लीजे, तो अगर आपने तीन-चार मास बना लिए, तो उसको आप बार-बार रिपीट कर सकते हैं, जैसा कलेक्टर साहब ने बताया, 50 रुपय का, 100 रुपय का जो लोग मास बेच रहे हैं, कल मुझे खबर मिली आयमे में कि सैनिटाइजर लोग 500 रुपय के बेच रहे हैं, ये आपके प्रेस के माध्यम से इसमें इसली रोका जा सकता है, क्योंकि कोई भी हाथ धो नहीं इन तरीके से फैली नहीं है, जिस तरीके से इसको प्रसारित किया जा रहा है, चायना जाहें ये सबसे ज़्यादा थी, 2% जो इसकी मॉटालिटी है, वो बिमार लोगों में या व्रिद लोगों में हैं, और 47% सब क्लिनिकल केस हैं, सब क्लिनिकल केस मतलब जिनके अंदर करोना वारिस आया, उनकी इम्म्यूनिटी ने खुद बाखुद करोना वारिस से लड़के जीद गई, उनके अंदर कोई सिम्टम सी नहीं आए, तो 47% सब के निकल केस का तो किसी को पता ही नहीं चला, प्रोग थाम के लिए विटिमिन C आप जित्ता ज्यादा ले सके, यूँकि वो वाटर सॉल्यूबल विटिमिन है, ज्यादा लेंगे तो बॉड़ी से एक्स्क्रीट हो जाएगा, कोई नुकसान नहीं होगा, विटिमिन C ले, 8 गंते की नीन ले, स्ट्रेस फ्री रहे, बाख नेबू पानी पी है, कलेक्टर सहाब बता ही चुके हैं कि आप क्लोस प्र कार नहीं आती उनके सिर्व में, ड्रॉपलेट इंफेक्शन से फैलता है, और जो कच्रे एक खटे होने वाली जगाएं, उन पे करोना वाइरस ग्रो करता है, डस्बिन के आजू-बाजू, जहां पत्तियां पड़ी हुई है, इन जगाओं वो अपन खुद भी है, सिटिज साफतर पक्ते हैं,